Hello and welcome everyone, आप सभी का हमारे एजुकेशनल प्लेटफॉर्म Competition Community में एक बार फिर से स्वागत है। मैं धीरज यादव यहाँ पे आज आप लोगों के साथ में डिस्कस करने वाला हूँ एफटीआर सीरीज का पार्ट वन। जी हाँ, एफटीआर सीरीज में रीजनिंग सेक्शन का पार्ट वन। जैसा कि आपको थंबनेल में ही यहाँ पे टॉपिक्स ऑलरेडी दिखाई दे रहे थे, थंबनेल में ही आपको टॉपिक्स मेंशन कर दिए गए थे, लेकिन फिर से हम एक बार इनका रिव्यू करते हैं कि आज हम लोग कौन-कौन से टॉपिक पर आधारित यहाँ पे प्रश्नों को डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करें यहाँ पे, तो हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं कूट भाषा परीक्षण यानी कि कोडिंग डिकोडिंग पर बेस्ड क्वेश्चन। इसके अलावा अगर हम बात करें तो शब्दकोश पर आधारित प्रश्न यानी कि आपका question based on dictionary order. इसके अलावा अगर हम बात करें तो क्रम व्यवस्था यानी कि ऑर्डर एंड रैंकिंग पर बेस्ड क्वेश्चन। साथ ही साथ अगर हम बात करें तो शब्द निर्माण यानी कि वर्ड फॉर्मेशन पर आधारित प्रश्न को हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। और अगर हम बात करें यहाँ पे सादृश्यता यानी कि एनालॉगी, जिसमें हम अल्फाबेटिकल, अ, एनालॉगी की बात करेंगे यानी कि वर्णमाला पर आधारित प्रश्नों की बात करेंगे। साथ ही साथ अगर हम यहाँ पे सीरीज की बात करें तो यहाँ पे हम अक्षर श्रृंखला यानी कि अल्फाबेट से रिलेटेड आपके सीरीज के बारे में भी क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे। तो अगर हम बात करें ओवरऑल जो मोस्टली यहाँ पे क्वेश्चन होने वाले हैं वो आपके अल्फाबेट पर बेस्ड क्वेश्चंस होने वाले हैं। तो जैसा कि एफटीआर सीरीज की अगर हम बात करें तो एफटीआर सीरीज का जो पहला क्वेश्चन है वो आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। फटाफट से इसको सब लोग सॉल्व करेंगे और इस पर कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट हम लोग यहाँ पे सीखेंगे। जैसा कि लिखा हुआ है, किसी कूट भाषा में फ्लावर को हम लिखते हैं J P S A I V, अगर लिखा जाता है तो उसी कूट भाषा में कर्टेन को किस प्रकार लिखा जाएगा। तो इससे पहले कि हम इस प्रश्न को सॉल्व करें, हम क्या करेंगे, कोडिंग डिकोडिंग पर बेस्ड कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट्स के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो जैसा कि अगर हम बात करें कोडिंग डिकोडिंग पर बेस्ड कॉन्सेप्ट की, तो सबसे पहले हमें यहाँ पे क्या समझना होता है, हमें अल्फाबेट समझना होता है। अब आप कहेंगे कि सर अल्फाबेट तो हम बचपन से ही पढ़ते आ रहे हैं, इसमें ऐसा क्या है? तो जी हाँ, आप इसमें अल्फाबेट ऑब्वियस सी बात है आप बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, लेकिन यहाँ पे हमें कुछ एडिशनल पॉइंट्स, एडिशनल फैक्ट्स के बारे में भी जानना है जो हम यहाँ पे सीखेंगे। तो अगर हम बात करें सबसे पहले तो आपको क्या करना है, अल्फाबेट को इस सीक्वेंस में, इस ऑर्डर में क्या करना है, अरेंज करना है, यानी कि ए टू एम और एम के नीचे हो जाएगा आपका एन और एन टू जेड, हमें क्या करना है, इसको अरेंज कर लेना है। इसके अलावा अगर हम यहाँ पे बात करें तो हम बात करेंगे इसके प्लेस वैल्यू की। जिस प्रकार ए आपका इंग्लिश अल्फाबेट का प्रथम लेटर है तो उसको हम लोगों ने प्लेस वैल्यू क्या दे दी, एक दे दी, बी उसके ए के बाद आता है तो बी को हमने दो दे दिया, सी को तीन। इसी प्रकार अगर हम बात करें तो एम की प्लेस वैल्यू हो जाएगी तेरह, और अगर हम बात करें एम के बाद में आपका एन आता है तो एन की प्लेस वैल्यू हो जाएगी चौदह, फिर ओ आता है तो पंद्रह, पी की सोलह, सत्रह, इस प्रकार जेड की प्लेस वैल्यू हो जाएगी छब्बीस। यानी कि हम बात करें अगर आपका कोडिंग डिकोडिंग पर आधारित प्रश्न के लिए तो आपको प्लेस वैल्यू याद होना अनिवार्य है, प्लेस वैल्यू याद होना बहुत ही आवश्यक है, क्योंकि यहाँ पे आपका प्लेस वैल्यू से डायरेक्ट क्वेश्चन भी आपको देखने को मिलते हैं जब अल्फाबेट से नंबर के फॉर्म में हम उनको क्या करते हैं, कन्वर्ट करते हैं।
इसके अलावा अगर हम बात करें तो हम बात करेंगे अपोजिट लेटर्स की, यानी कि विपरीत अक्षरों की, जैसे कि ए का अपोजिट लेटर आपका क्या होता है, जेड होता है, बी का अपोजिट क्या होता है, वाई होता है, सी का अपोजिट होता है आपका एक्स। तो यानी कि यहाँ पे हम बात करेंगे किसके, अपोजिट लेटर्स की। और अगर आप यहाँ पे ध्यान दें तो विपरीत अक्षरों का जो योग होगा वो सदैव क्या होगा, 27 होगा। जैसे कि अगर हम बात करें ए की प्लेस वैल्यू की तो एक होती है और जेड की प्लेस वैल्यू होती है आपकी 26। जब हम दोनों का सम करेंगे तो दोनों का सम हमें कितना मिल जाएगा, तो दोनों का सम हमें मिल जाएगा 27। इसी प्रकार यदि हम बात करें बी की तो बी की प्लेस वैल्यू हो गई 2 और वाई की हो गई 25, दोनों का सम करेंगे तो 27। कोई भी आप लेटर ले सकते हैं, अगर अपोजिट लेटर की बात करेंगे जैसे आई का अपोजिट होता है आर, आई की प्लेस वैल्यू 9 हो गई तो आर की हो गई 18। यानी कि आप इसको किसी भी प्रकार से याद करें, आपको प्लेस वैल्यू याद होना अनिवार्य है अगर आप कोडिंग डिकोडिंग के क्वेश्चंस को ओरली या चुटकियों में सॉल्व करना चाहते हैं तो। साथ ही साथ आपको अपोजिट लेटर्स भी याद होना जरूरी है। तो ये आपको याद कैसे होगा, ये मैंने ऑलरेडी आपका जो डिटेल्ड मैंने क्लास प्रोवाइड कराई है वहाँ पे मैंने इसके बारे में डिस्कस किया। तो आपको बेसिकली करना कुछ नहीं है, एक अप्रोच को फॉलो करते हुए नंबर ऑफ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है। ये प्लेस वैल्यू आपको ऑलरेडी याद हो जाएंगी। जैसे कहीं पे आपको अगर डब्ल्यू दिखाई देता है तो डब्ल्यू के साथ साथ वहाँ पे आपको 23 भी माइंड में आना चाहिए। यू की बात करें तो 21, वी की बात करें तो 22, एस की बात करें तो 19, क्यू की बात करें तो 17, पी की बात करें तो 16। इस प्रकार से कोई भी अगर आप लेटर देखते हैं तो उसका प्लेस वैल्यू भी आपके दिमाग में आ जाना चाहिए एट अ मोमेंट। अब हम एक बार यहाँ पे देख लेते हैं विपरीत अक्षरों को, यानी कि कुछ पैटर्न भी यहाँ पे होंगे। जैसे हम जब क्या करेंगे, कोडिंग डिकोडिंग पर आधारित क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे तो कुछ पैटर्न को भी हमें फॉलो करना होता है, जिनमें से कुछ पैटर्न यहाँ पे आपकी स्क्रीन पे मैंने बना करके दिखाया। यानी कि अगर हम बात करें कोडिंग डिकोडिंग में तो कई बार आपका किसी पर्टिकुलर लेटर का कोड उसके सामने ही लिखा हुआ होता है, लेकिन कई बार आपका वो क्या करता है, अलग पैटर्न को भी फॉलो करता है, जस्ट लाइक दिस. यानी कि इस वाले लेटर का कोड हमने यहाँ लिख दिया, इस वाले लेटर का कोड हमने यहाँ लिख दिया, इस वाले लेटर का कोड हमने यहाँ लिख दिया। तो इस प्रकार से भी आपको कोडिंग डिकोडिंग में पैटर्न देखने को मिलते हैं। तो कुछ पैटर्न्स यहाँ पे दिए गए हैं जिनको आप नोट डाउन कर सकते हैं। इसके बाद हम लोग बात करेंगे अपोजिट लेटर्स की। अब यदि हम बात करें यहाँ पे अपोजिट लेटर्स यानी कि विपरीत अक्षरों की, तो इसके लिए कुछ आपका शॉर्टकट तरीका है जिससे आप याद कर सकते हैं। जैसे कि प्लेस वैल्यू के लिए आपको इजोटी और सिफिलोरेक्स यानी कि ई जे ओ टी वाई, और अगर इनके प्लेस वैल्यू देखें तो 5 के मल्टीपल में है। ई का प्लेस वैल्यू 5 हो गया, जे का 10 हो गया, ओ का 15 हो गया, टी का 20 हो गया और वाई का 25। इसी प्रकार से C F I L O R U X यानी कि ये 3 के मल्टीपल में चलेंगे। सी की प्लेस वैल्यू 3, एफ की 6, आई की 9, एल की 12, ओ की 15, आर की 18, यू की 21 और एक्स की 24, सिफिलोरेक्स। उसी प्रकार हम बात करें यहाँ पे अगर ए टू जेड यानी कि ए का अगर अपोजिट की बात करें तो वो होता है जेड, जिसको हम ए टू जेड से, बी का अपोजिट वाई, बी ओ वाई से, सी का अपोजिट एक्स तो इसको हम क्रैक से, डी का अपोजिट डब्ल्यू तो इसको हम ड्यू से, एल का अपोजिट, ई का अपोजिट होता है वी। तो यानी कि यहाँ पे हमने एक वर्ड याद किया लव, है ना, काफ़ी फैमिलियर होंगे आप इस वर्ड के साथ में, काफ़ी गहरा नाता होगा। खैर अगर हम बात करें तो लव की, तो यहाँ पे ई का अपोजिट हो जाएगा वी और एल का अपोजिट हो जाएगा ओ। तो ये हो गया आपका, यानी कि एल का अपोजिट ओ और वी का अपोजिट ई। यहाँ से हमें दो लेटर्स का अपोजिट याद हो गया। अगर हम बात करें फन की, if you are enjoying the session you can memorize it as fun, और if you are feeling bore you can memorize it as off. बात करेंगे जीटी रोड यानी कि जीएसटी या फिर जीटी रोड, जैसे आप जी का अपोजिट टी हो जाएगा, जैसे आपको अच्छा लगे आप वैसे याद कर सकते हैं। एच का अपोजिट होता है एस, हनी सिंह, हरभजन सिंह, जैसे आपको अच्छा लगे हाई स्कूल आप याद कर सकते हैं, चीज़ें आपको याद होनी चाहिए। आई का अपोजिट आर, इंडियन रेलवे, जैसे कि रेलवे के अभी एग्जाम क्या हो रहे हैं, कंडक्ट कराए जा रहे हैं, रेलवे के एग्जाम चल रहे हैं। जे का अपोजिट क्यू, जंगल क्वीन। के का अपोजिट पी, कमला पसंद, काली प्रसाद, जैसे आपको लगता है आप याद करिए। एल का अपोजिट मैंने ऑलरेडी बता दिया है, ओ और एम का अपोजिट एन। तो ये कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन थी। इसके अलावा हम बात करेंगे लॉजिक्स के ऊपर कि लॉजिक आपके एडिशन, सब्सट्रैक्शन, अपोजिट लेटर, या फिर आपके कई बार क्या होते हैं sum of the place value, sum of the digits of place value, इस प्रकार से भी आपके लॉजिक लगते हैं। तो लॉजिक को हम क्या करेंगे, जितने ज़्यादा हम क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे उतने ज़्यादा लॉजिक्स के साथ में हम क्या होंगे, फैमिलियर होंगे। ओके, अगर हम बात करें पैकेज की, तो पैकेज में मैंने पूरा पूरा आपका मोस्टली जो भी नंबर पर आधारित प्रश्न है, जो भी आपके अल्फाबेट पर आधारित प्रश्न है, उन सभी को सेपरेट सेपरेट वेरियस लॉजिक्स के साथ में डिस्कस किया हुआ है। तो अभी टाइम है प्रैक्टिस करने का। तो यहाँ पे अगर हम बात करते हैं क्वेश्चन की, जो कि हमारे स्क्रीन पे पहला क्वेश्चन आया हुआ था, तो अप्रोच की बात करें तो आपको क्या करना था, सबसे पहले आपने लिखा फ्लावर और उसके नीचे आपने लिखा कोड। कोड की बात करें तो J P S A I and V. फटाफट से प्लेस वैल्यू 6, 12, 15, 23, 5 और 18। यहाँ पे बात करें तो 10, 16, 19, 1, 9 और 22। अगर ये प्लेस वैल्यू आपको याद होती तो आप इस क्वेश्चन को ओरली ही सॉल्व कर सकते थे। अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले तो हमने जो वेरी फर्स्ट पैटर्न जो मैंने यहाँ पे डिस्कस किया था उसके हिसाब से हम क्या करेंगे, यहाँ पे लॉजिक देखेंगे। अगर यहाँ पे 6 है तो यहाँ पे 10 है, यानी कि एफ अगर यहाँ पे हमको मान लीजिए मिलता है यू, तो क्या होता है, एफ का अपोजिट लेटर है यू, उसके सामने सामने मिलता है। अगर ये सामने सामने में एक वैलिड लॉजिक को फॉलो नहीं करेंगे तब हम क्या आएंगे, बाकी के पैटर्न्स को भी चेक करेंगे और उन पैटर्न के हिसाब से हम देखेंगे कि यहाँ पे क्या लॉजिक फॉलो हो रहा है। तो 6 की बात करें तो यहाँ पे 10 यानी कि प्लस फोर, फिर बात करें 12 के बाद 16 तो अगेन आपका यहाँ पे प्लस फोर, फिर बात करें 15 के बाद 19 अगेन प्लस फोर, 23 के बाद 27 यानी कि ए को जेड के बाद अगर हम देखें तो जेड हो गया 26 प्लस वन करेंगे तो ए आ जाएगा 27, 5 के बाद बात करें तो 9, 18 के बाद बात, बात करें तो यहाँ पे 22 यानी कि प्लस फोर का लॉजिक चल रहा है। और हमें यहाँ पे जिसका कोड पूछा गया है वहां पे भी क्या करना है, हर एक लेटर में प्लस फोर यानी कि चौथा लेटर वहां से हमें कंसीडर करना है। तो सी प्लस फोर करोगे तो जी आपको एक ही ऑप्शन में दिखाई दे रहा है, which is your option number D. तो आपको पूरा बनाने की, पूरा सॉल्व करने की आवश्यकता नहीं है। यू की बात करें तो 21 होता है, प्लस फोर करोगे तो वाई आ जाएगा, 25 आ जाएगा। आर की बात करें तो 18 होता है, प्लस चार करोगे तो वी 22 आ जाएगा।
इस प्रकार से आप इसको सॉल्व कर सकते थे। बात करते हैं हम लोग यहाँ पे अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। किसी निश्चित कूट भाषा में अंकल को 94672 लिखा जाता है, सिस्टर को 535821 लिखा जाता है तथा सन को 584 लिखा जाता है, तो नॉइस का कूट क्या होगा? क्लियर? तो अगर हम यहाँ पे बात करें क्वेश्चन की, तो देखिए जब भी आपको इस प्रकार से प्रश्न देखने को मिले तो जो आपका अप्रोच होना चाहिए सबसे पहले क्या होना चाहिए, ठीक है। क्वेश्चन देखने में टिपिकल लग रहा है, बट बिलीव करिए कि इससे आसान क्वेश्चन आपको एग्जाम में मिल ही नहीं सकता। ऐसे प्रश्न की अगर हम बात करें तो सबसे पहले आपका जो अप्रोच होना चाहिए वो ये होना चाहिए कि जब आपको यहाँ पे वेरियस वर्ड्स दिए हुए हैं और एक नए वर्ड का कोड पूछा है, तो जो आपका नया वर्ड है, जो आपका नया वर्ड है, सबसे पहले आपको ये देखना है कि क्या इस नए वर्ड को हमने दिए गए वर्ड के लेटर्स को लेकर के फॉर्म किया है या फिर यहाँ पे कोई नया एलिमेंट भी हमें दिखाई दे रहा है। फिर से समझिएगा बात को, क्या इस नए वर्ड को हमने दिए गए वर्ड के एलिमेंट यानी कि उनके लेटर्स को लेकर के ही फॉर्म किया है या फिर यहाँ पे अलग से कोई लेटर भी हमें देखने को मिल रहा है। अगर हमें यहाँ पे अलग से लेटर नहीं देखने को मिल रहा है तो ये इजीली और आपका with the help of option आसानी से सॉल्व होने वाला है। कैसे होने वाला है तो देखिए एन की बात करें तो यहाँ पे आपको एन मिल रहा है जो कि आपको अंकल में दिया हुआ है। ओ की बात करें तो ओ आपको सन में दिया हुआ है। आई की बात करें तो सिस्टर में दिया हुआ है। एस की बात करें तो आपको सिस्टर में दिया हुआ है और ई की बात करें तो आपको सिस्टर में ई भी देखने को मिल रहा है, अंकल में भी आपको ई देखने को मिल रहा है। यानी कि लेटर्स आपके वही यूज किए गए हैं जो आपके गिवन वर्ड्स हैं। अब दूसरी चीज आपको क्या करना है, गिवन वर्ड्स में आपको कॉमन एलिमेंट ढूंढना है। जैसे अगर हम बात करें अंकल की तो अंकल में ई दिखाई दे रहा है, सिस्टर में भी आपको ई दिखाई दे रहा है। अगर हम बात करें अंकल में ई की पोजीशन की तो अंकल में ई की पोजीशन फिफ्थ है, जबकि इसके कोड में फिफ्थ नंबर पे आपको अंक दो दिखाई दे रहा है, यानी कि नंबर टू दिखाई दे रहा है। इसी प्रकार अगर हम बात करें सिस्टर में ई की तो सिस्टर में भी ई की जो पोजीशन है वो क्या है, fifth from the left hand है और यहाँ पे फिफ्थ पोजीशन पे आपको टू दिखाई दे रहा है, यानी कि हम ये कह सकते हैं कि लेटर्स के कोड उनके सामने सामने ही लिखे गए हैं। अब यदि हम बात करें यहाँ पे एन, तो यहाँ पे आपका अंकल में एन सेकंड नंबर पे है और सेकंड नंबर पे कोड है आपका फोर, यानी कि एक तो ये ऑप्शन हो सकता है, एक ये ऑप्शन हो सकता है, ये दोनों हो गए आपके एलिमिनेट। अब यहाँ पे हम देखेंगे कि लास्ट आपका एलिमेंट क्या है, अलग है या सेकंड वाला एलिमेंट भी आपका अलग है। जो एलिमेंट अलग होगा हम उसी को प्रिफर करेंगे। यहाँ पे आपके बीच के दो एलिमेंट सेम है तो इन दो एलिमेंट को हमें प्रेफर करने की जरूरत नहीं है। तो अगर हम सेकंड लेटर की बात करें, ओ सन में आपका ओ सेकंड पोजीशन पे है और सेकंड पोजीशन पे जो नंबर मिल रहा है वो मिल रहा है आपको आठ, यानी कि ये ऑप्शन भी हो जाएगा cancel. Option number D will be the answer for this particular question, यानी कि आपका विकल्प डी क्या हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा इस दिए गए प्रश्न के लिए।
अब हम बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। अगले प्रश्न में आपको बोला गया है, यदि इंक को nine one four double one के रूप में तथा रेड को 1854 के रूप में कोडित किया जाता है तो पेन को किस प्रकार कोडित किया जाएगा। जैसा कि हम बात करें पेन की, तो पेन में आपको पी एक नया एलिमेंट दिखाई दे रहा है। पेन में आपको पी एक नया एलिमेंट दिखाई दे रहा है। जब आपको नया एलिमेंट दिखाई देगा तो कई बार वहां पे आपको लॉजिक ढूंढना पड़ सकता है, लेकिन जो हमारा प्रेफरेंस होगा, जो हमारी प्रायोरिटी होगी, वो हम ऑप्शन के साथ में जाएंगे। तो अगर हम ऑप्शन की बात करें तो यहाँ पे देखिए एन आपको मिल रहा है, वहां पे भी एन मिल रहा है। एन की पोजीशन की बात करें तो यहाँ पे आप नहीं निकाल सकते क्योंकि यहाँ पे आपके तीन लेटर हैं, जबकि आपके नंबर कितने हैं, पांच हैं। तो इसमें किन दो पेयर को हमने डबल डिजिट में एज अ नंबर कंसीडर किया है, किन को हमने सिंगल डिजिट में एज अ नंबर कंसीडर किया है, ये बता पाना मुश्किल होगा। यानी कि हम बात करेंगे अब यहाँ पे लॉजिक की। लॉजिक के लिए सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, इस प्रकार से आपको वर्ड लिखने हैं और उनके कोड लिखने हैं। तो और उनके कोड के पहले आप क्या लिखेंगे, इन वर्ड्स की प्लेस वैल्यू। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि आपको 9, 14 और 11, यानी कि सीधे सीधे आपको प्लेस वैल्यू लिखी हुई दिखाई दे रही है। यानी कि यहाँ पे सीधी सीधी आपको प्लेस वैल्यू ही लिखी हुई दिखाई दे रही है। तो यहाँ पे यानी कि क्या किया गया है, लेटर की प्लेस वैल्यू को एज अ कोड कंसीडर किया गया है। यानी कि यहाँ पे क्या हो सकता था, बहुत सारे अलग तरीके से भी यही प्रश्न आपको दिया जा सकता था। जैसे कि अगर हम बात करें इंक को वो इसके अपोजिट लेटर के प्लेस वैल्यू से डिनोट करता है, तो आई का अपोजिट आर, तो यहाँ पे अगर हम लिख दें 18, एन का अपोजिट एम, तो यहाँ हम लिख दें 13, और के का अपोजिट पी, यहाँ हम लिख दें 16। तो इस प्रकार से भी आपको प्रश्न पूछ सकता था कि इंक का कोड 181316 है। और इसी प्रकार रेड में अगर हम बात करें तो इसको आर का अपोजिट होता है आई यानी कि 9, ई का अपोजिट वी यानी कि 22 और डी का अपोजिट डब्ल्यू यानी कि 23 है। तो आपका पेन का कोड क्या होगा, इस प्रकार से भी आपसे पूछ सकता था। लेकिन यहाँ पे सीधा सीधा लिखा हुआ है, या फिर कई बार इनका सम कर देगा, इन सब का सम कर देगा और वो आपको कोड दे देगा एज अ कोड। तो यहाँ पे वेरियस तरीके के लॉजिक लगा करके क्वेश्चन पूछ सकता है। अगर हम बात करें दिए गए प्रश्न की, तो दिए गए प्रश्न में आपको सीधा सीधा प्लेस वैल्यू ही रखना है और वही आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन हो जाएगा। अगर हम बात करें यहाँ पे पी ई एन, तो सबसे पहले आपका आ जाएगा 16, ई की वैल्यू 5 और एन की 14। क्लियर? तो देखा आपने कि अगर आपको प्लेस वैल्यू याद है तो आप कैसे क्वेश्चन को ओरली ही कर सकते थे, इतना आपको कॉपी पेन या फिर रफ वर्क करने की आवश्यकता नहीं है। अगर आप प्रैक्टिस करते हैं क्वेश्चन की तो कहीं ना कहीं ये चीज़ें आपके लिए बहुत ही आसान हो जाएंगी। तो जैसे कि आपकी स्क्रीन पर अगला प्रश्न आ चुका है, यदि हम अगले प्रश्न की बात करें तो यहाँ पे आपको बोला गया है यदि ट्राइडेंट को 4127584 के रूप में तथा टेस्ट को 43845 के रूप में कोडित किया जाता है तो डेंटिस्ट को किस प्रकार कोडित किया जाएगा।
तो सबसे पहले यदि हम बात करें तो यहाँ पे हमें क्या चेक कर लेना है, हमें ये चेक कर लेना है कि जो आपका वर्ड डेंटिस्ट है क्या वो ट्राइडेंट और टेस्ट के लेटर्स को लेकर के ही फॉर्म किया गया है या फिर आपको यहाँ पे कोई अलग से भी एलिमेंट देखने को मिल रहा है। तो अगर हम बात करें तो डी ई एन टी, यहाँ पे डी ई एन टी चार एलिमेंट तो आपको मिल गए, फिर आई भी आपको यहाँ पे कॉमन दिखाई दे रहा है। अगर हम बात करें तो टी भी यहाँ पे आपको कॉमन दिखाई दे रहा है, जबकि अगर हम बात करें एस की तो एस आपको टेस्ट में कॉमन एलिमेंट दिख जाएगा। यानी कि अगर हम बात करें डेंटिस्ट की तो डेंटिस्ट में कोई भी नया एलिमेंट नहीं लिया गया है, यानी कि आपका ट्राइडेंट और टेस्ट के ही लेटर्स को लेकर के फॉर्म किया गया है। अब हम यहाँ पे बात करेंगे कॉमन एलिमेंट यानी कि ट्राइडेंट और टेस्ट में हम कॉमन एलिमेंट की बात करेंगे तो ट्राइडेंट में आपका ई जो है वो फिफ्थ पोजीशन पे है और यहाँ पे भी आपका ई फिफ्थ पोजीशन पे है और फिफ्थ पोजीशन पे जो आपको अंक दिखाई दे रहा है वो पांच दिखाई दे रहा है, यानी कि हम कह सकते हैं कि लेटर्स के कोड उनके सामने सामने ही रखे गए हैं। यदि हम बात करें डेंटिस्ट की तो सबसे पहले डी ई एन टी, यानी कि हम बात करें यदि डेंटिस्ट की तो सबसे पहले आपको डी ई एन टी, यहाँ पे डी ई एन टी यानी कि चार आपके जो लास्ट के एलिमेंट है सेवन फाइव एट फोर आपको विकल्प में दिखाई देगा। तो सेवन फाइव एट फोर आपको ऑप्शन नंबर ए में दिखाई दे रहा है। यदि हम बचे हुए एलिमेंट्स की बात करें तो यहाँ पे आपको आई, आई यहाँ पे थर्ड पोजीशन पे, तो थर्ड पोजीशन पे आपको टू दिखाई दे रहा है। यदि हम बात करें यहाँ पे एस की तो एस आपका टेस्ट में थर्ड नंबर पे है, थर्ड नंबर पे आपको नंबर एट दिखाई दे रहा है। और यदि हम बात करें टी की तो टी यहाँ पे पहला और आखिरी दोनों ही एलिमेंट है, जो कि आपका डेंटिस्ट का भी लास्ट एलिमेंट है, जहाँ पे आपको फोर दिखाई दे रहा है। So option number A will be answer for this particular question, यानी कि आपका विकल्प ए जो है वो सही उत्तर होगा इस दिए गए प्रश्न के लिए। हम बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। तो यानी कि इसको हम क्या बोलते हैं, कॉमन वर्ड कोडिंग या फिर चाइनीज कोडिंग के नाम से भी इसको हम जानते हैं। अगर हम बात करें यहाँ पे आपसे पूछा गया है किसी निश्चित भाषा में L A P I L T A का अर्थ फ्रूट इज स्वीट, फिर N A S A P I L का अर्थ flower and fruit, N A T double E L A का अर्थ फ्लावर इज ब्यूटीफुल, तो उस भाषा में स्वीट के लिए क्या लिखा जाएगा। यानी कि हम बात करें इस, इस प्रश्न की तो यहाँ पे आपको निकालना है कोड स्वीट का, और पूरे क्वेश्चन में हम बात करें पूरे क्वेश्चन में आपको स्वीट कहाँ दिखाई दे रहा है, तो स्वीट आपको यहाँ दिखाई दे रहा है, या फिर स्वीट और कहीं दिखाई देता तो हम क्या करते, स्वीट को as a common element consider करके उसका कोड निकाल लेते। या फिर दूसरा तरीका आपके पास ये बचता है कि फ्रूट इज का आप क्या करें, कोड निकाल लें, तो जो रिमेनिंग रह जाएगा वही कोड किसका रह जाएगा, स्वीट के लिए कोड रह जाएगा। तो यदि हम बात करें यहाँ पे फ्रूट और इसका, तो हमें ढूंढना है कि फ्रूट और इस क्या इस पूरे के पूरे दिए गए जो हमारी इंफॉर्मेशन है उसमें कहीं हमें दिखाई दे रहा है या फिर नहीं दिखाई दे रहा। तो अगर हम बात करें सबसे पहले फ्रूट की, तो ध्यान दीजिए यहाँ पे आपको फ्रूट दिखाई दे रहा है और फ्रूट आपको यहाँ भी दिखाई दे रहा है, यानी कि इन दोनों अगर हम सेंटेंस की बात करें तो एक ही वर्ड आपका कॉमन है फ्रूट, और यानी कि यहाँ पे एक ही कोड आपका कॉमन होगा, that is your pill. It means P I L क्या हो जाएगा, फ्रूट का कोड हो जाएगा। यदि हम बात करें इस सेंटेंस की तो इज यहाँ है और इस सेंटेंस में इज है, यानी कि इन दोनों सेंटेंस में आपका एक ही एलिमेंट कॉमन है, that is your is. It means कि यहाँ पे आपको एक कोड भी कॉमन मिलेगा and that is your L A.
इट मीन्स कि पी आई एल भी निकल गया, एल ए भी निकल गया, तो जो रिमेनिंग बचा वो बचा आपका टी ए। तो यानी कि आंसर क्या हो जाएगा, टी ए, जिसको आप देख के भी क्या कर सकते थे, निकाल सकते थे। ये सब कुछ आपको बनाने की आवश्यकता नहीं थी, आप इसको देख के ही निकाल सकते थे। कैसे निकाल सकते थे देखिए फटाफट फिर से, यानी कि हमें क्या निकाले, या तो स्वीट हमें कॉमन मिल जाता तो हम डायरेक्टली क्या करते, कॉमन एलिमेंट ढूंढते। स्वीट हमें कॉमन नहीं मिला तो बचा आपका फ्रूट इस। अगर हमें फ्रूट और इसका कोड मिल जाता है तो हम स्वीट का कोड आसानी से बता सकते हैं, क्योंकि जो रिमेनिंग रह जाएगा वही क्या हो जाएगा, स्वीट का कोड हो जाएगा। अब हम फ्रूट और इसको कॉमन ढूंढेंगे तो फ्रूट आपको यहाँ पे कॉमन दिखाई दिया, तो एक एलिमेंट आपको कॉमन दिखाई देगा दोनों में, जो कि क्या है, पी आई एल. फिर बात करें इसकी तो यहाँ इस है, यहाँ इस है, इन दोनों में एक एलिमेंट कॉमन दिखाई देगा, एल ए एल ए, तो यानी कि एल ए निकल गया, पी आई एल निकल गया, तो बचा क्या आपका टी ए। ध्यान दीजिएगा यहाँ पे पोजीशन आपका मैटर नहीं करता, ऐसा नहीं कि थर्ड नंबर पे आपका टी ए है, थर्ड नंबर पे स्वीट है तो आप टी ए आंसर कर दोगे। पोजीशन मैटर नहीं करता, पोजीशन आपकी कहीं भी हो सकती है, रखी जा सकती है। क्लियर? तो यानी कि इस पर्टिकुलर क्वेश्चन के लिए जो आपका आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अब हम लोग यहाँ पे बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। चलिए इस प्रश्न की अगर हम बात करें तो यहाँ लिखा हुआ है, नीचे दिए गए प्रश्न में उस शब्द का चयन करें जिसे शब्द एनवायरनमेंट के अक्षरों का प्रयोग करके बनाया जा सकता है। तो ध्यान दीजिए, जब भी आपको वर्ड फॉर्मेशन पर बेस्ड क्वेश्चन मिलेंगे, कौन सा बनाया जा सकता है या कौन सा नहीं बनाया जा सकता है, तो सबसे पहला जो आपका अप्रोच होना चाहिए वो वॉवेल्स को लेकर होना चाहिए। अगर हम वॉवेल्स की बात करें तो यहाँ पे आपको अगर ऑप्शन आप चेक करेंगे, जैसे कि यहाँ पे आपको वॉवेल क्या दिखाई दे रहा है, ई ए आई, तो यहाँ पे देखेंगे क्या आपको ई ए आई दिखाई दे रहा है, तो यहाँ पे ई और आई तो दिखाई दे रहा है लेकिन ए दिखाई नहीं दे रहा है। इट मीन्स ये ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा। फिर यहाँ पे वॉवेल की बात करें ओ और यू, तो यहाँ पे आपको ओ तो दिखाई दे रहा है लेकिन यू दिखाई नहीं दे रहा, तो ये ऑप्शन भी आपका कैंसिल हो जाएगा। और अगर हम बात करें यहाँ पे तो ओ ई ई यहाँ पे हो सकता है, यानी कि इसमें बात करें तो ए आया है तो ये भी कैंसिल हो गया, तो डायरेक्टली आप आंसर मार सकते हैं। यहाँ पे मूवमेंट को क्या किया जा सकता है, बनाया जा सकता है, एम मिल गया, ओ मिल गया, वी मिल गया, ई मिल गया और एम ई एन टी, यानी कि मूवमेंट आपका वर्ड जो है वर्ड एनवायरनमेंट के लेटर्स को लेकर के फॉर्म किया जा सकता है। अगला अगर बात करें इवोल्यूशन, नीचे दिए गए प्रश्न में उस शब्द का चयन करें जिसे शब्द इवोल्यूशन के अक्षरों का प्रयोग करके नहीं बनाया जा सकता, यानी कि हम नहीं बनाया जा सकने की बात करेंगे तो अगेन यहाँ पे अगर आप वॉवेल देखेंगे तो आपका वॉवेल में ओ दिखाई दे रहा है, ओ दिखाई दे रहा है, ओ दिखाई दे रहा है, लेकिन ए आपको दिखाई नहीं दे रहा है। यानी कि अगर हम बात करें कौन सा नहीं बनाया जा सकता तो ऑप्शन नंबर ए को नहीं बनाया जा सकता और यही क्या हो जाएगा हमारा आंसर हो जाएगा फॉर दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन. बाकी सारे आपके वर्ड्स क्या किए जा सकते हैं, फॉर्म किए जा सकते हैं by using the letters of the word evolution. यदि हम बात करें यहाँ पे अगले प्रश्न की, यानी कि डिक्शनरी ऑर्डर की, तो डिक्शनरी ऑर्डर की बात करेंगे, हमें इसको डिक्शनरी ऑर्डर में लगाना है। तो ध्यान दीजिए यहाँ पे आपको I N T, I N T, I N T, I N T, I N T और आई एन टी, यानी कि अगला लेटर भी हम ले सकते हैं आर, यानी कि फर्स्ट फोर लेटर सब में क्या है, कॉमन है। फर्स्ट फोर लेटर सब में कॉमन है। अब हमें क्या करना है, उसके बाद के एलिमेंट्स को कंसीडर करना है। तो आई हमको यहाँ दिखाई दे रहा है, आई हमको यहाँ दिखाई दे रहा है, आई हमको यहाँ दिखाई दे रहा है। जबकि हम बात करें यानी कि इसमें आई मिल रहा है हमको, इसमें आई मिल रहा है, इसमें आई मिल रहा है। जबकि यहाँ पे बात करें तो हमको मिल रहा है ओ, यहाँ पे बात करें तो मिल रहा है आर, यहाँ पे बात करें तो मिल रहा है ओ। क्लियर? यानी कि हम बात करें पहले में हमारे कौन कौन से आ जाएंगे, तो पहले हमारे जो अरेंजमेंट आएंगे वन टू और फोर में से लेटर लिए गए होंगे। तो वन टू और फोर जो आपको इनिशियली दिखाई दे रहे हैं तो वो आपको इन दोनों में दिखाई दे रहे हैं। इसको मैं पूरा भी सॉल्व करके दिखाऊंगा। यानी कि ये ऑप्शन आपका कैंसिल हो गया, ये ऑप्शन आपका क्या हो गया, कैंसिल हो गया। अब ध्यान दीजिए, अब यहाँ पे आपका लास्ट में क्या है, फाइव और सिक्स। फाइव और सिक्स की अगर हम बात करें तो यहाँ पे देखिए ये तो क्लियर हो गया कि आपका कौन सा वाला आएगा, आपका आर वाला आएगा। और आर की बात करें तो आर है आपका फाइव। लास्ट में जो डिक्शनरी में अरेंज किया जाएगा वो बनेगा आपका ऑप्शन नंबर फाइव, यानी कि इंक्लूड। ओके, तो यानी कि ये क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। अब इसको अगर हम पूरा सॉल्व करें तो ध्यान दीजिए, एक बार इसको हम पूरा सॉल्व करें तो कैसे सॉल्व करेंगे, देखिए सबसे पहले I N T R सब में कॉमन है, I N T R सब में कॉमन है। अब हम क्या करेंगे, उसके बाद के एलिमेंट देखेंगे तो यहाँ पे मिल रहा है हमको I N, यहाँ पे मिल रहा है हमको आई सी, यहाँ पे मिल रहा है हमको ओ डी, यहाँ पे मिल रहा है हमको आई जी, यहाँ पे मिल रहा है हमको यू डी और यहाँ पे मिल रहा है हमको ओ वी। अब इनमें से अगर आप देखेंगे तो सबसे पहले डिक्शनरी में कौन आएगा, तो सबसे पहले डिक्शनरी में आएगा आपका आई सी, यानी कि ये ऑप्शन भी हो सकता है और ये ऑप्शन भी हो सकता है। इसके बाद यदि हम बात करें तो आई सी के बाद आएगा आपका आई जी, यानी कि इसके बाद आ जाएगा आपका फोर, यानी कि टू के बाद फोर दोनों में दिया गया है और टू के बाद वन दोनों में दिया गया है, यानी कि I N. Clear? अब अगर हम बात करें जब हमारे तीन एलिमेंट हो गए तो रिमेनिंग एलिमेंट ओ के बाद डी, यानी कि ओ के बाद डी, तो अब आएगा हमारा थ्री, यानी कि ये ऑप्शन कैंसिल हो जाएगा, option number C will be answer. O के बाद डी आएगा, फिर ओ के बाद आपका आ जाएगा ओ वी, फिर आ जाएगा आपका यू, यानी कि ओ के बाद ओ ही हम कंसीडर करेंगे यहाँ पे, और फिर उसके बाद हम लेंगे यू डी। तो यानी कि हम बात करें फिफ्थ वाला आपका लास्ट में आ जाएगा। क्लियर? तो इस प्रकार से आप क्या कर सकते हैं डिक्शनरी ऑर्डर के जो थोड़े आपके टिपिकल क्वेश्चन, यानी कि जैसे आपको यहाँ पे बहुत सारे कॉमन एलिमेंट्स दिखाई दे रहे हैं, तो इस तरीके से आप उसको ब्रेक करके भी हल कर सकते हैं। चलिए यदि हम बात करें अगले प्रश्न की, यदि हम बात करें अगले प्रश्न की तो यहाँ दिया गया है नीचे दिए गए प्रश्न में दिए गए शब्दों को वर्ण वर्णमाला क्रमानुसार व्यवस्थित कर उस शब्द का चयन करें जो ठीक मध्य में आएगा। यानी कि जब आपसे डिक्शनरी ऑर्डर की बात करेगा या आपसे अल्फाबेटिकल ऑर्डर की बात करेगा तो आपको सेम अप्रोच करना है। यानी कि अगर हम बात करें इन सब में आपको एम ए एम ए और एम ए कॉमन एलिमेंट दिखाई दे रहा है, यानी कि हम बात करेंगे अब थर्ड एलिमेंट की। थर्ड एलिमेंट यहाँ पे आपको M G G R R दिखाई दे रहा है, यानी कि सबसे पहले तो आपके जी वाले आ जाएंगे दो, फिर आपका आ जाएगा एम वाला, यानी कि जब पांच लोग होंगे तो ठीक मध्य में तीसरा बंदा आएगा, यानी कि पहले जी वाले दोनों अरेंज हो गए, फिर आपका आ गया एम वाला, यानी कि मैमल्स will be answer. अगर इसको हम पूरा प्रॉपर तरीके से लगाएं तो सबसे पहले देखिए M A G M A G दोनों में कॉमन है, उसके बाद एन I N I भी कॉमन है, लेकिन यहाँ पे मिल रहा है एफ, तो सबसे पहले आ जाएगा आपका थ्री, फिर आपका आ जाएगा टू, फिर आपका आ जाएगा वन, अगर हम बात करें मार्वेलस और मैरिज की तो M A R M A R, उसके बाद के एलिमेंट की बात करें तो आपका आ जाएगा फाइव, उसके बाद आ जाएगा आपका फोर। यानी कि इसको अगर आप डिक्शनरी ऑर्डर में लगाते हैं तो ये इस सीक्वेंस में आपका दिखाई देता। बात कर लेते हैं हम लोग यहाँ पे अगले प्रश्न की। तो अगला प्रश्न आपको एनालॉगी पर बेस्ड क्वेश्चन दिया गया है, यानी कि टी जेड डब्ल्यू को अगर हम 28 लिखते हैं तो क्यू वाई एस को हम क्या लिखेंगे, इस प्रकार का यहाँ पे आपको प्रश्न देखने को मिल रहा है। यानी कि अगर आप कोडिंग डिकोडिंग पर आपकी अच्छी कमांड है, आपने अच्छे खासे क्वेश्चंस को प्रैक्टिस कर रखा है, तो आप इस प्रकार के प्रश्नों को यानी कि इस टाइप के क्वेश्चन को आप इजीली सॉल्व कर सकते हैं। तो first of all your approach should be क्या होना चाहिए, तो उसके लिए आप सबसे पहले क्या करेंगे, प्लेस वैल्यू लिखेंगे। ठीक है, प्लेस वैल्यू लिख लेंगे, एज वेल एज आप क्या लिख लेंगे, अपोजिट लेटर्स भी लिख लेंगे, यानी कि जेड का अपोजिट होता है ए, तो यानी कि ये हो जाएगा आपका वन, और डब्ल्यू का अपोजिट होता है डी, यानी कि ये हो जाएगा फोर। अब आप इन नंबर्स को यूज करके या तो क्या बना लीजिए, अट्ठाईस बना लीजिए, या फिर आप इन नंबर्स को यूज करके क्या बना लीजिए, अट्ठाईस बना लीजिए। कैसे भी आप अट्ठाईस बना लीजिए। अगर इन नंबर्स की हम बात करें, इनको अगर हम क्या करें, किसी दो नंबर को सम करके बीच का हम माइनस कर सकते हैं, या इन दोनों को सम करके इसका माइनस कर सकते हैं, किसी प्रकार से आप बना बना सकते हैं इसको अट्ठाईस। यानी कि अगर हम बात करें तो सीधा सीधा हमको यहाँ पे ये दिखाई दे रहा है, सेवन इंटू फोर करेंगे तो ट्वेंटी एट, इंटू वन करेंगे तो ट्वेंटी एट आएगा। लेकिन जरूरी नहीं कि आपको इस अप्रोच से विकल्प देखने को मिल जाए, यानी कि हम अपोजिट लेटर के थ्रू जा सकते हैं। अगर हम यहाँ पे अपोजिट लेटर की बात करेंगे तो ये सीधा सीधा आपको दिखाई दे रहा है ट्वेंटी एट इससे बनता हुआ दिखाई दे रहा है, तो आप बाकी अप्रोच को बाद में फॉलो करेंगे। पहले आप क्या करेंगे, इसके अपोजिट लेटर के प्लेस वैल्यू को लिखेंगे और उनसे आप बना करके कोई अंक देखेंगे कि क्या वहां विकल्प में हमें कोई अंक दिखाई दे रहा है या कोई नंबर हमें दिखाई दे रहा है अथवा नहीं दिखाई दे रहा है। तो क्यू के अपोजिट की अगर हम बात करेंगे तो आपका होता है जे, जिसकी प्लेस वैल्यू हो जाती है दस। वाई के अपोजिट की बात करेंगे तो इसका अपोजिट होता है बी, जिसकी प्लेस वैल्यू हो जाती है टू। एस के अपोजिट की बात करेंगे तो इसकी प्लेस वैल्यू हो जाती है अपोजिट की, इसका अपोजिट होगा एच और प्लेस वैल्यू हो जाएगी आठ। दस दूना बीस, बीस गुणे आठ करोगे सोलह, यानी कि एक सौ साठ। अगर आपको एक सौ साठ विकल्प में दिखाई दे रहा है then go with the option. अगले यदि हम प्रश्न की यहाँ पे बात करें तो लिखा हुआ है नीचे दो जोड़े दिए गए हैं जिसमें पहला जोड़ा किसी न किसी प्रकार के संबंध को प्रदर्शित करता है, दूसरे जोड़े के द्वितीय सदृशता में समान संबंध का प्रयोग करें। चलिए यहाँ पे अगर हम बात करें क्वेश्चन की तो आप सीधा सीधा देख पा रहे हैं कि आई का अपोजिट क्या होता है आर और ई का अपोजिट होता है वी, तो के का अपोजिट क्या हो जाएगा आपका, हो जाएगा पी, और सी का अपोजिट हो जाएगा एक्स, यानी कि पी और एक्स वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा। देख के आप इसको ओरली बना सकते थे। अगर आपने, जैसा कि मैंने आपको कहा, प्लेस वैल्यू अपोजिट लेटर से याद है तो आपके बहुत सारे प्रश्न यहाँ पे क्या होने वाले हैं, ओरली सॉल्व होने वाले हैं, ओरली आप उनको हल कर पाएंगे। यदि हम अगले प्रश्न की बात करें तो यहाँ पे आपको क्या निकालना है, नेक्स्ट टर्म निकालना है। तो इस प्रकार के जब आपको अल्फाबेटिकल सीरीज पर बेस्ड क्वेश्चन मिलेंगे तो आपका अप्रोच क्या होना चाहिए, सबसे पहले हम अप्रोच के बारे में डिस्कस करेंगे। तो एक तो आपका अप्रोच ये बनता है कि इसका हमने लिया फर्स्ट एलिमेंट, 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 तो अगले का फर्स्ट एलिमेंट क्या होगा। दूसरा अप्रोच बनता है कि यहाँ से यहाँ का डिफरेंस, यहाँ से यहाँ का डिफरेंस, यहाँ से यहाँ का डिफरेंस, फिर अगले का डिफरेंस। तो दो प्रकार के अप्रोच बनते हैं, दोनों प्रकार के अप्रोच में से आपका किस प्रकार से यहाँ पे इजीली प्रश्न सॉल्व होगा ये आपका डिपेंड करता है। जैसे यहाँ पे अगर आप बात करें तो सी है, फिर ई है, फिर जी है, फिर आई है, यानी कि यहाँ पे बात करें तीन दो पाँच दो सात दो नौ दो ग्यारह, ग्यारह प्लेस वैल्यू होती है आपकी के की। के आपको यहाँ पे एक ही विकल्प में दिखाई दे रहा है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी में दिखाई दे रहा है, तो इसको आप डायरेक्टली ही आंसर मार्क कर सकते थे। फिर यहाँ पे बात करेंगे अगर डी है, इसका दूसरा एलिमेंट एफ है, इसका दूसरा एलिमेंट एच है, इसका दूसरा एलिमेंट जे है, तो इसका दूसरा एलिमेंट क्या होगा, तो यानी कि चार दो छः दो आठ दो दस दो बारह, यानी कि यहाँ पे हो जाएगा एल। फिर हम बात करें यहाँ पे तीसरे एलिमेंट की तो डब्ल्यू है, यू है, यानी कि तेईस के बाद इक्कीस, इक्कीस के बाद उन्नीस, उन्नीस के बाद सत्रह, सत्रह के बाद करोगे तो पंद्रह, यानी कि ओ आ जाएगा। फिर बात करोगे चौबीस, चौबीस के बाद बाईस, बाईस के बाद बीस, बीस के बाद अट्ठारह, और अट्ठारह के बाद यहाँ आ जाएगा सोलह, यानी कि पी। तो इस तरीके से भी आप इसको सॉल्व कर सकते थे, या फिर आप क्या करते, अगर इसका डिफरेंस लेते, या फिर आप क्या करते, इसका डिफरेंस लेते, तो यहाँ पे आपको देखेंगे तीन और एक चार, यानी कि एक का डिफरेंस यहाँ पे भी फर्स्ट दो एलिमेंट में एक का डिफरेंस, फर्स्ट दो एलिमेंट में एक का डिफरेंस, फर्स्ट दो एलिमेंट में एक का डिफरेंस। और यहाँ से क्या कर रहा है आपका डी के बाद ई, यानी कि डी के नेक्स्ट वाले लेटर से स्टार्ट कर रहा है, और यहाँ एफ के बाद जी नेक्स्ट वाले लेटर से, और आई के बाद जे, यानी कि यहाँ पे जे के बाद के और एल दो एलिमेंट आपको देखने को मिलेंगे। तो इस प्रकार से भी आप इसको हल कर सकते थे। क्लियर। तो यहाँ पे हम बात करेंगे अगले क्वेश्चन की। काफी इजी क्वेश्चन था, अगर आपने अल्फाबेट पर बेस्ड जो बेसिक कॉन्सेप्ट है उसको ठीक ढंग से पढ़ रखा है तो आप इन प्रश्नों को ओरली ही सॉल्व कर पाएंगे। अगर हम बात करें यहाँ पे बहुत ज्यादा आपको परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, आप इजीली क्या कर पाएंगे, सॉल्व कर पाएंगे। चलिए बात करते हैं हम यहाँ पे अगले प्रश्न की। तो अगला प्रश्न दिया है, निम्नलिखित में से कौन सा किसी नियम के अनुसार अन्य से भिन्न है। अब हम बात करते हैं ऑड वन आउट की। तो ऑड वन आउट की बात करें, सबसे पहले हमने कहा था क्या करना है, अपने को प्लेस वैल्यू लिख लेना है। तो ये हो जाएगा छः, ये हो जाएगा एक, ये हो जाएगा चौदह, ये हो जाएगा पाँच, ये हो जाएगा ग्यारह। तो कई बार यहाँ पे अगर एक ही आपका वॉवेल दिया होता, यानी कि एक ही वॉवेल दिया होता, तो हम क्या करते, उस वॉवेल को प्रेफर करते। अगर एक ही वॉवेल दिया होता तो हम क्या करते, उस वॉवेल को प्रेफर करते, बाकी सारे आपके कॉन्सोनेंट हो जाते। या कई बार आपके एक कॉन्सोनेंट देगा बाकी के वॉवेल दे देंगे तो हम कॉन्सोनेंट को प्रेफर करेंगे। प्लेस वैल्यू की अगर हम बात करें तो ऐसा भी होता है कई बार आपके सारे ऑड नंबर वाले प्लेस वैल्यू होते हैं, एक इवन होता है, या सारे इवन दे देगा, एक आपको ऑड नंबर वाली प्लेस वैल्यू दे देगा, या सारे नंबर किसी पर्टिकुलर नंबर का मल्टीपल होंगे और एक नंबर होगा जो उस नंबर का मल्टीपल नहीं होगा। इस प्रकार से भी यहाँ पे आपको प्रश्न देखने को मिलते हैं। लेकिन दिए गए प्रश्न में ऐसा कुछ भी हमको देखने को नहीं मिल रहा है। अब हमारी प्रायोरिटी क्या होगी, काफी कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है ऐसे केस में हमारे लिए ऑप्शन को प्रेफर करना। तो अगर आप ध्यान दें, अगर आप ध्यान दें तो यहाँ ए भी आपका एक आंसर बन सकता है, ए भी आपका एक आंसर बन सकता है। कैसे आंसर बन सकता है, तो जितने भी आपको यहाँ पे गिवन एलिमेंट दिए गए हैं उन सब में ए ही एक ऐसा मात्र आपका लेटर है जहाँ पे आपको एनक्लोज्ड फिगर बनता हुआ दिखाई दे रहा है। जैसे अगर हम बात करें बी की, तो बी में भी आपको एनक्लोज्ड फिगर यानी कि ये वाला एनक्लोज्ड फिगर और ये एनक्लोज्ड फिगर आपको बनता हुआ दिखाई देगा, जबकि बाकी में आपका एनक्लोज्ड फिगर बनता हुआ नहीं दिखाई दे रहा है। दूसरा अगर हम बात करें विकल्प की, तो यहाँ पे ई भी आपका एक विकल्प बन सकता है और कई बार ऐसे क्वेश्चंस आपके कंट्रोवर्शियल हो जाते हैं जिसमें फिर आयोग को क्या करना पड़ता है, या तो उन क्वेश्चन के मार्क्स सबको यानी कि जो इन दो ऑप्शंस के साथ में जाते हैं उसको आ, क्या करना पड़ता है, मार्क मार्क्स सबको बराबर से डिस्ट्रीब्यूट करने पड़ते हैं, या फिर वो क्वेश्चन ही क्या कर दिया जाता है, हटा दिया जाता है। तो अगर हम यहाँ पे बात करें ई कैसे विकल्प बन सकता था, जब हम बात करेंगे नंबर ऑफ लाइंस की। अगर हम बात करें नंबर ऑफ लाइन देखें इन लेटर्स को लिखने में जितने लाइनों का हम क्या कर रहे हैं, प्रयोग कर रहे हैं, तो एच को लिखने के लिए हमें एक, दो और तीन लाइनों का प्रयोग करना पड़ रहा है। एफ के लिए हमें एक, दो और तीन लाइनों का प्रयोग करना पड़ रहा है। ए के लिए एक, दो और तीन लाइनों का प्रयोग करना पड़ रहा है। एन के लिए एक, दो और तीन लाइनों का प्रयोग करना पड़ रहा है, जबकि ई की बात करें तो एक, दो, तीन और चार लाइनों का प्रयोग करना पड़ रहा है। तो ऐसे केस में एनक्लोज्ड फिगर और नंबर ऑफ लाइंस की अगर हम बात करें तो हमारा जो प्रेफरेंस होगा वो नंबर ऑफ लाइंस वाले कॉन्सेप्ट पे जाएगा, यानी कि यहाँ पे अगर हम बात करें तो जो हमारा सही विकल्प बनेगा वो बनेगा ऑप्शन नंबर डी, ये हमारा आंसर हो जाएगा। यानी कि अगर हम यहाँ पे बात करें तो जो नंबर ऑफ लाइंस लेटर को लिखने में यूज की गई हैं वो ई में आपकी चार लाइनें यूज की गई हैं, जबकि बाकी लेटर्स को आप तीन लाइनों को ड्रॉ करके बना सकते हैं। बात करेंगे हम लोग यहाँ अगले प्रश्न की। एक पंक्ति में ए बाएं से ग्यारहवें स्थान पर है, यानी कि हम बात करने वाले हैं ऑर्डर एंड रैंकिंग पर बेस्ड क्वेश्चन की। ऑर्डर रैंकिंग पर बेस्ड क्वेश्चन को डिस्कस करने से पहले कुछ इसके बेसिक कॉन्सेप्ट को मैं बता देना चाहता हूँ, जहां पे अगर हम बात करें लेफ्ट प्लस लेफ्ट, यानी कि बाएं से बाएं, जब हम बाईं ओर से बाईं ओर की बात करेंगे तो वैल्यू आपकी बाईं ओर से निकलेगी और माइनस करके निकलेगी। जब हम राइट प्लस राइट यानी कि जब हम दाएं से दाएं ओर की बात करेंगे तो वैल्यू आपकी दाएं ओर से माइनस करके निकलेगी। जब हम लेफ्ट प्लस राइट की बात करेंगे तो वैल्यू आपकी क्या होगी, लेफ्ट से निकलेगी प्लस करके, और जब हम राइट प्लस लेफ्ट की बात करेंगे तो भी वैल्यू आपकी राइट से निकलेगी और प्लस करके निकलेगी। यानी कि हम आप देखेंगे कि हम प्रायोरिटी जो दे रहे हैं वो पहले वाले एलिमेंट को दे रहे हैं। ये वैल्यू कैसे निकलेगी इसके बारे में भी समझ लेते हैं। जैसे हमने कहा किसी व्यक्ति की पोजीशन किसी पंक्ति में बाएं छोर से दसवीं है और हमने कहा कोई एक दूसरा व्यक्ति यानी कि ये हो गया ए, और हमने कहा कोई दूसरा व्यक्ति बी उसके बाईं ओर दूसरे स्थान पर बैठा है, यानी कि ये हो जाएगा पहला, ये हो जाएगा दूसरा, तो ये हो जाएगा बी। यानी कि ये दसवां था तो इसके जस्ट पहले वाला हो जाएगा नौवां और ये हो जाएगा आठवां। यानी कि दस में से हमने सिंपली क्या किया, दो को माइनस कर दिया तो वैल्यू आ गई हमारी आठ, और किस छोर से आ गई आठ, तो आ गई हमारी बाएं छोर से आठ। इसी प्रकार अगर हम बात करें राइट प्लस राइट में वैल्यू राइट से आएगी और माइनस होकर आएगी। जैसे हमने कहा दाहिने छोर से ये है व्यक्ति आपका ए, इसकी पोजीशन है पंद्रह, और हमने कहा बी इसके दाहिनी ओर पांचवें स्थान पर बैठा है, बी इसके दाहिनी ओर पांचवें स्थान पर बैठा है, यानी कि दोनों के मध्य में चार व्यक्ति होंगे। तो ये पंद्रह था तो इसके जस्ट पहले वाला हो जाएगा चौदह, इसके जस्ट पहले वाला हो जाएगा तेरह, इसके जस्ट पहले वाला हो जाएगा बारह, ये हो जाएगा ग्यारह और ये हो जाएगा आपका दसवां।
यानी कि इसको सिंपली आप क्या कर सकते थे, पंद्रह माइनस पाँच कर सकते थे, तो ये आ जाएगी टेंथ पोजीशन किधर से आ जाएगी, तो ये आ जाएगी आपकी राइट एंड से टेंथ पोजीशन आ जाएगी। अब ये आपका ऐड कैसे होगा, इसको भी हम लोग फटाफट से देख लेते हैं। अगर हम बात करें ये ऐड कैसे होगा, तो चलिए देखिए, हमने कहा लेफ्ट हैंड से, हमने कहा लेफ्ट हैंड से ए की पोजीशन मान लेते हैं कितनी है, दसवीं। हमने कहा लेफ्ट हैंड से ए की पोजीशन कितनी है, दसवीं है। और हमने कहा बी उसके कहाँ बैठा है, दाईं ओर बैठा है। बी उसके दाईं ओर पांचवें स्थान पे बैठा है, यानी कि एक दो तीन चार लोग होंगे, फिर आपका आ जाएगा बी। अगर हम बात करें बी की पोजीशन की, तो बी की पोजीशन देखिए ये हो गया दस, ये हो गया ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह और ये हो जाएगा पंद्रह, यानी कि ये लेफ्ट से हो जाएगा पंद्रहवें स्थान पे। तो मैंने यहाँ पे लिखा है जब लेफ्ट प्लस राइट, यानी कि लेफ्ट से पोजीशन दी गई उसके रेस्पेक्ट में दूसरा बंदा राइट में बैठा हुआ है, तो क्या हो जाएगा, वैल्यू ऐड हो जाएगी और जो आंसर निकलेगी वो किधर से निकलेगी, वो लेफ्ट हैंड से निकलेगी। सिमिलरली जब कोई बंदा क्या होगा, राइट हैंड से पोजीशन दिया होगा और उस, दूसरा बंदा उसके रेस्पेक्ट में कहाँ होगा, लेफ्ट में होगा, तो पोजीशन क्या हो जाएगी, ऐड हो जाएगी और जो आंसर निकलेगा वो राइट एंड से निकलेगा। ये कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन था आपका ऑर्डर एंड रैंकिंग पर बेस्ड कॉन्सेप्ट से रिलेटेड। अब यहाँ पे हम बात करते हैं इस प्रकार के प्रश्न को। तो देखिए इस प्रकार के प्रश्न में आपके तीन तरह से क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं और तीनों ही तरह के प्रश्न को ओरली कैसे सॉल्व करना है वो हम यहाँ पे सीखने वाले हैं। जैसा कि यहाँ पे अगर हम बात करें, एक पंक्ति में ए बाएं से ग्यारहवें स्थान पर है तथा बी दाएं से दसवें स्थान पर है। यदि वे आपस में अपना स्थान बदल लेते हैं तो ए की स्थिति बाएं से अट्ठारहवीं हो जाती है। ए और बी को छोड़कर उस पंक्ति में कुल कितने लोग हैं ये हमें बताना है। क्लियर? चलिए तो देखिए जब कभी भी क्या होगा, पोजीशन इंटरचेंज पर बेस्ड क्वेश्चन आपसे पूछेगा, पोजीशन इंटरचेंज पर आपसे बेस्ड क्वेश्चन पूछेगा। तो यहाँ पे तीन तरह से आपसे प्रश्न पूछता है। एक तो हो जाएगा आपका टोटल नंबर ऑफ पर्सन कितने हैं, फिर ए और बी के बीच में कितने व्यक्ति हैं, ए और बी के बीच में कितने व्यक्ति हैं, या फिर आपका ए या जो बी किसी की भी क्या पूछ सकता है, न्यू पोजीशन पूछ सकता है, या न्यू पोजीशन वो किसी भी एंड से पूछ सकता है, लेफ्ट या राइट हैंड से पूछ सकता है। क्लियर? तो यहाँ पे तीन प्रकार से आपसे प्रश्न पूछे जाएंगे। अगर हम तीन प्रकार के, तीनों प्रकार के प्रश्नों की बात करें तो तीनों को हम ओरली सॉल्व करने वाले हैं। पहले हम क्या करेंगे, इस प्रश्न के लिए हम स्ट्रक्चर ड्रॉ करेंगे। इस प्रश्न के लिए अगर हम स्ट्रक्चर ड्रॉ करें तो हमने कहा ए का स्थान बाएं छोर से कितना है, ए ग्यारहवें स्थान पर है, तो ये हो गया ए हो गया आपका ग्यारहवें स्थान पर, तथा बी दाएं छोर से दसवें स्थान पर है, तो बी दाएं छोर से दसवें स्थान पर है। तो यहाँ पे देखिए दो प्रकार से स्ट्रक्चर बनाए जा सकते हैं, एक तो ये हो गया बी, ये हो गया दसवें स्थान पर, लेकिन हम कहें ये हो गया आपका ए ग्यारहवें स्थान पर, और हमने कहा यहाँ कहीं से आपका कौन आया, बी आया, और ये हो गया दसवें स्थान पर, यानी कि ओवरलैप का केस भी एक बनाया जा सकता है। तो यहाँ पे हमें कौन सा केस कंसीडर करना है, ये मुद्दा है, ये फैक्ट है, इसके बारे में हम समझेंगे।
अब क्या होता है जब दोनों आपस में अपना स्थान बदलते हैं, इसको हमने वन बाय वन यानी कि ऑर्डर रैंकिंग के सारे कॉन्सेप्ट्स को वन बाय वन आपको ओरली कैसे सॉल्व करना है, इसके फॉर्मूले क्या क्या है, हर एक चीज़ हमने डिटेल में डिस्कस की हुई है। लेकिन यहाँ पे अगर हम बात करें इस प्रश्न की तो फिर से इसको आप समझेंगे। यदि वे आपस में अपना स्थान बदल लेते हैं तो ए की स्थिति बाएँ छोर से अट्ठारहवीं हो जाती है। तो ध्यान दीजिए, अब ए अपना स्थान अगर बदलेगा तो ए बाईं ओर से ऑलरेडी था और फिर इसको कहाँ आना पड़ेगा, बाईं ओर आना पड़ेगा। तो जब बाएँ से बाएँ आएँगे तो कभी भी वैल्यू आपकी बढ़ेगी नहीं, वैल्यू आपकी क्या हो जाएगी, घटेगी, यानी कि ये स्ट्रक्चर आपका नहीं बनेगा, यानी कि ये स्ट्रक्चर आपका नहीं बनेगा। अब ए इससे अगर बदलेगा तो ऑब्वियस सी बात है ए बाएँ से कहाँ जा रहा है, अपने दाईं ओर जा रहा है। और मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया कि लेफ्ट से राइट जाएँगे तो वैल्यू आपकी क्या करेगी, इंक्रीज करेगी। और अभी जब ए यहाँ पे आता है तो ए की वैल्यू लेफ्ट हैंड से कितनी हो जाती है, अट्ठारह हो जाती है। तो कितनी बढ़ गई, सात बढ़ गई, यानी कि ये अट्ठारह है, ये ग्यारह है। अगर दोनों के डिफरेंस की बात करेंगे तो सात हो गए, यानी कि इनके बीच में कितने होंगे, तो इनके बीच में हो जाएँगे छह व्यक्ति, इनके बीच में हो जाएँगे छह व्यक्ति हो जाएँगे, यानी कि ग्यारह प्लस छः सत्रह प्लस एक अट्ठारह, यानी कि आपसे पूछा जाएगा ए और बी के बीच में कितने व्यक्ति हैं, तो ये हो जाएँगे आपके छह व्यक्ति। अब यानी कि अगर पूछता कि बी की पोजीशन राइट हैंड से कितनी होगी, ए बी के स्थान पे जा रहा है क्योंकि बोल रहा है ना, क्योंकि वो अपना स्थान क्या करते हैं आपस में बदल लेते हैं, तो ए बी के स्थान पे जाएगा तो बी ए के स्थान पे आएगा। तो यानी कि ए की पोजीशन में अगर यहाँ पे सात का यानी कि आठ, हाँ सात का इंक्रीमेंट आ रहा है तो बी की पोजीशन में भी कितने का इंक्रीमेंट आएगा, सात का इंक्रीमेंट आएगा, यानी कि छह प्लस एक सात, यानी कि अगर बी की पोजीशन की बात करता तो कितनी हो जाती, सत्रह हो जाती, किधर से, राइट हैंड से। ये हो गया आपका दूसरा प्रश्न। तीसरा प्रश्न की अगर हम बात करें कुल व्यक्तियों की संख्या, कुल व्यक्तियों की संख्या, तो कुल व्यक्तियों की संख्या की अगर बात करेंगे तो ये हो गया आपका ए की न्यू पोजीशन और ये हो गई बी की ओल्ड पोजीशन। तो अगर हम बात करें ए की पोजीशन लेफ्ट हैंड से अट्ठारह है तो ऑब्वियस सी बात है बी की पोजीशन राइट हैंड से कितनी थी, दस थी, और वहीं पे भी कौन आ गया, ए आ गया। तो ए की पोजीशन भी राइट हैंड से कितनी हो जाएगी, दस हो जाएगी। तो अगर हम यहाँ पे कुल व्यक्तियों की संख्या की बात करेंगे तो अट्ठारह ए की अभी करंट पोजीशन है किधर से, लेफ्ट से, और ए की करंट पोजीशन राइट से कितनी हो जाएगी, दस हो जाएगी। तो कुल व्यक्तियों की संख्या की बात करेंगे तो दोनों को ऐड करके क्या कर देना होता है, माइनस वन, यानी कि यहाँ पे टोटल वैल्यू कितनी आ जाएगी, सत्ताईस। टोटल वैल्यू कितनी आ जाएगी, सत्ताईस। देखिए कैसे, अगर हमने कहा इस फिंगर की पोजीशन राइट हैंड से एक दो तीन है और लेफ्ट हैंड से भी तीन है, तो आपको कुल उंगलियों की संख्या बतानी है। तो कुल उंगलियां तो पांच ही है ना, यानी कि क्या करना है, इधर से पोजीशन और इधर से पोजीशन दोनों को ऐड करके माइनस वन कर देना है। क्यों माइनस वन करते हैं, क्योंकि यहाँ पे इस फिंगर की काउंटिंग हम दो बार कंसीडर कर लेते हैं। जिस प्रकार यहाँ पे एक ही काउंटिंग लेफ्ट से भी हो गई और एक ही काउंटिंग राइट से भी हो गई, तो दोनों का सम करके माइनस वन कर दिया, तो कुल व्यक्तियों की संख्या कितनी आ गई, सत्ताईस आ गई। तो यहाँ पे देखिए, जब कभी भी आपसे प्रश्न पूछेगा पोजीशन इंटरचेंज पर रिलेटेड, तो यानी कि जितने का इंक्रीमेंट ए की पोजीशन में होगा उतने का ही बी में भी होगा, जितने का इंक्रीमेंट आपका बी में होगा उतने का इंक्रीमेंट ए में भी होगा। अगर हम बात करेंगे दोनों के बीच बैठे हुए व्यक्ति की, तो जो उसकी प्रीवियस पोजीशन थी और जो उसकी न्यू पोजीशन है दोनों का डिफरेंस ले लेना है और माइनस वन कर देना है, यानी कि ग्यारह और अट्ठारह का डिफरेंस सात, माइनस वन कर दोगे तो छः आ जाएगा। कुल व्यक्तियों की संख्या की बात करें तो जो बी की प्रीवियस पोजीशन है और ए की न्यू पोजीशन है दोनों का सम माइनस वन कर देना है, तो आपको टोटल नंबर ऑफ पर्सन मिल जाएंगे। लेकिन ध्यान दीजिए, प्रश्न में आपसे पूछा है कि ए और बी को छोड़कर, तो 27 में से हम दो को घटा देंगे तो यानी कि हमारे जो यहाँ पे प्रश्न के अनुसार उत्तर बनेगा वो क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर डी, यानी कि विकल्प डी क्या हो जाएगा, सही उत्तर बनेगा। तो ए और बी को छोड़ दें तो पंक्ति में कितने व्यक्ति आ जाएंगे, तो पंक्ति में 25 व्यक्ति आ जाएंगे। तो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड आपको लग सकता है अगर आपने ऑर्डर रैंकिंग नहीं पढ़ा है, लेकिन इसके जो बेसिक कॉन्सेप्ट्स अगर आप उसको जानते हैं तो बहुत ही आसानी से आप इसको हल कर पाएंगे। और पूरे ऑर्डर रैंकिंग चैप्टर में मैंने केवल और केवल एक ही चीज़ पर फोकस किया है कि आपको स्ट्रक्चर ड्रॉ करना आना चाहिए, जिसकी हेल्प से आप क्या करेंगे, सिटिंग अरेंजमेंट के क्वेश्चंस को भी इजीली सॉल्व कर पाएंगे, अल्फाबेटिकल एंड मिसलिनियस सीरीज के क्वेश्चंस को भी आप इजीली सॉल्व कर पाएंगे। एज वेल एज अगर बात करें आपके डेटा सफिशिएंसी से रिलेटेड जो आपके क्वेश्चन बनते हैं उसको भी आप क्या करेंगे, इजीली सॉल्व कर पाएंगे। हम यहाँ पे बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। बोला गया है अरुण द्वारा यह अनुभव किया गया कि लड़कों की एक पंक्ति में वह दाएं से बारहवें स्थान पर तथा बाएं से चौथा है। यानी कि अगर हम अरुण की बात करें, अरुण द्वारा यह अनुभव किया गया कि लड़कों की एक पंक्ति में वह दाएं से बारहवें स्थान तथा बाएं से चौथे स्थान पर है, यानी कि ये हो गया अरुण। बोला गया है दाएं से बारहवें स्थान पर और बाएं से चौथे, यानी कि बाएं से ये चौथे स्थान पर हो गए हैं और दाहिने से अगर इधर से आओगे तो ये हो गए बारहवें स्थान पे। यानी कि अगर बात करें अरुण बाएं से, दाएं से बारहवें स्थान पर है तो इसके पहले इधर ग्यारह लोग होंगे और इधर से चौथे स्थान पर है तो इसके पहले इधर तीन लोग होंगे। आगे बोला गया है लड़कों की संख्या 28 होने के लिए उस पंक्ति में कितने लड़कों को शामिल किया जाना चाहिए। तो अभी हमें क्या निकाल लेना, अभी हमें टोटल नंबर ऑफ पर्सन अगर हम निकालें तो 12 प्लस चार सोलह माइनस एक कर दोगे तो 15। तो अभी अगर हम बात करें तो लड़कों की कुल संख्या कितनी है, 15 है, यानी कि इसमें आप 13 और लड़कों को जोड़ दोगे तो कुल संख्या कितनी आ जाएगी, 28 आ जाएगी, यानी कि option number A will be your answer for the question. Clear? तो यानी कि अभी कुल लड़कों की संख्या कितनी है, तेरह है, सॉरी पंद्रह है, तेरह और जोड़ देंगे तो कितनी हो जाएगी, अट्ठाईस हो जाएगी, जैसा कि आपसे प्रश्न में पूछा गया है। बात कर लेते हैं हम लोग अगले प्रश्न की। तो बोला गया साठ लोगों की कक्षा में लड़कों की संख्या। देखिए मैं फिर से स्ट्रक्चर पे ही फोकस कर रहा हूं, यानी कि टोटल पर्सन है अपने पास सिक्सटी, बोला है लड़कों की संख्या लड़कियों की दुगनी है, यानी कि इसको हम क्या करेंगे, तीन भागों में अगर बांटेंगे तो एक भाग की वैल्यू कितनी आ जाएगी, ट्वेंटी आ जाएगी, और लड़कों की अगर हम बात करें तो चालीस लड़के हो जाएंगे और बीस क्या हो जाएंगी, लड़कियां हो जाएंगी, यानी कि टू इस टू वन के रेशियो में ये वैल्यू आ जाएगी। क्लियर? अब आगे आपको दिया गया अलका शीर्ष से, शीर्ष को मैंने ऑलरेडी बताया कि आप लेफ्ट कंसीडर कर सकते हैं, यानी कि, और उसके बाद अगर आपको फिर भी कोई डाउट लगता है तो आप स्ट्रक्चर को घुमा करके भी देख सकते हैं। तो यहाँ पे हम जो टॉप है उसको हम लेफ्ट कंसीडर करेंगे और मैं टॉप बॉटम से भी आपको बना करके एक बार दिखा दूंगा। तो अलका शीर्ष से अगर सत्रहवें स्थान पर, यानी कि टॉप से अगर वो क्या है सेवनटीन्थ पोजीशन पे है, कौन, अलका। और आपसे बोला है यदि अलका के आगे, यानी कि अलका के आगे टॉप, तो इसके पहले नौ लड़के हों, क्लियर। यहाँ पे अगर हम कंसीडर करें नाइन बॉयज, टोटल बंदे अपने पास कितने हैं सिक्सटी, यानी कि ये सत्रह हो गए, तो इसके बाद कितने लोग होंगे, यानी कि पंक्ति में अगर ये लड़कियों की बात करता तो हम क्या करते, इसको टोटल नहीं कंसीडर करते, लेकिन बोला है कि अलका शीर्ष से लड़कों और लड़कियों दोनों की बात करेगा। यहाँ पे अगर लड़कियों की केवल बात कर रहा होता तो बोलता आपसे कि लड़कियों में अलका का स्थान शीर्ष से कितना है, सत्रहवां है। लेकिन यहाँ पे जब लड़के या लड़की का वर्ड, वर्ड का इस्तेमाल नहीं किया गया तो हम क्या करेंगे, इसको एज होल कंसीडर करेंगे कि अलका का स्थान टोटल में क्या है, सेवनटीन्थ पोजीशन पे है फ्रॉम द टॉप. अब अगर हम बात करेंगे यहाँ पे तो ये सत्रह हो गए, कुल अपने पास थे साठ, तो यानी कि इसके बाद होंगे कितने लोग, तिरालीस लोग। अब अपने पास बंदे बोल रहा है कि यहाँ पे इससे पहले कितने लोग होंगे, तो इससे पहले होंगे सोलह लोग। सोलह में क्या हो गए, नौ तो हो गए आपके लड़के, सोलह में नौ लड़के हो गए, मतलब सात क्या हो जाएंगी, लड़कियां हो जाएंगी। अब अगर बात करें कुल लड़कों की, कुल लड़कों की बात करें तो यहाँ पे आपसे पूछा है नौ लड़कियों, तो सूची में उसके बाद कितनी लड़कियां, यानी कि अलका के बाद कितनी लड़कियां, तो कुल लड़कियां थी बीस, सात यहाँ हो गई, आठवीं अलका हो गई, तो इसके बाद कितनी होंगी, बारह लड़कियां और होंगी। और इसमें से यदि हम बारह निकाल लें तो इकतीस क्या बचेंगे, आपके लड़के बचेंगे। तो देखिए थर्टी वन बॉयज ये हो गए और नाइन बॉयज ये हो गए, तो इकतीस नौ चालीस, चालीस आपके लड़के हो गए और बीस क्या हो गई टोटल लड़कियां हो गई। इसको फिर से देखिए एक बार टॉप और बॉटम से करके भी मैं बना देता हूँ ताकि जो भी आपके डाउट्स हैं वो क्लियर हो जाए। अगर हम बात करें अलका की, तो अलका की पोजीशन की बात कर रहे हैं कितनी है, सेवनटीन्थ है फ्रॉम द टॉप, और अलका के ऊपर कितने, यानी कि आगे केवल और केवल नौ बंदे, यानी कि नौ बॉयज हैं। अब ये सत्रहवें नंबर पे है, तो ऑब्वियस सी बात इसके पहले जो कुल व्यक्तियों की संख्या रही होगी वो रही होगी सोलह, जिनमें से अगर हम बात करें तो नौ तो हो गए लड़के, यानी कि सात क्या हो जाएंगी, लड़कियां हो जाएंगी, सात लड़कियां होंगी। अब पूछा है कि अलका के बाद कितनी लड़कियां होंगी, तो सात यहाँ हो गई, एक अलका हो गई आठ, यानी कि इसके बाद की बात करें तो कितनी हो जाएंगी, बारह लड़कियां हो जाएंगी। तो कुल लड़कियों की संख्या कितनी आ जाएगी, बीस आ जाएगी। तो आपसे पूछा है कि अलका के बाद कितनी लड़कियां हैं, तो यहाँ पे आपका जो आंसर बनेगा वो बनेगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि बारह लड़कियां होंगी अलका के बाद। अब आ जाते हैं अल्फाबेट पर बेस्ड क्वेश्चन। देखिए यहाँ पे भी आपके ऑर्डर एंड रैंकिंग का बहुत इंपॉर्टेंट रोल देखने को आपको मिलेगा। यदि अंग्रेजी अक्षरों के द्वितीय अर्धांश को विपरीत क्रम में लिखा जाए, यानी कि वन टू थर्टीन और यहाँ पे हम क्या लिखेंगे ट्वेंटी सिक्स टू फोर्टीन, यानी कि ए टू एम तो आपका वैसे ही चलेगा, और अगर हम बात करें यहाँ पे क्या हो जाएगा, Z to N, Z to N, clear. अब आपसे बोला है तो बाएं से इक्कीसवें अक्षर के बाएं पांचवा, पांचवें स्थान पर कौन आएगा, यानी कि जब हम बाएं से बाएं की बात करेंगे तो बाएं से आप गए इक्कीस और फिर उसके बाएं आए, तो यानी कि बाएं से बाएं जाओगे तो वैल्यू माइनस करना है और जो आंसर आएगा वो आपका किधर से आएगा, लेफ्ट हैंड से आएगा। तो इक्कीस में से पांच घटाओगे तो सोलह, यानी कि अगर हम बात करें एक से तेरह तक, एक से तेरह तक, एक से तेरह तक तो हमारे क्या है, ए से एम तक हमने एज इट इज लिखा है, यानी कि अब तेरह के बाद हमें तीन और लेटर लेने हैं, यानी कि हम बात करेंगे क्या, चौदह, पंद्रह और सोलह की। तो चौदहवें स्थान पे आपका कौन आ जाएगा, जेड आ जाएगा, फिर आपका क्या आ जाएगा, वाई आ जाएगा, फिर आपका क्या आ जाएगा, एक्स आ जाएगा। यानी कि इस पर्टिकुलर क्वेश्चन के लिए जो आपका विकल्प बनेगा वो बनेगा विकल्प A, option number A. Clear. अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। देखिए इस प्रकार के प्रश्नों को अगर आपका ऑर्डर रैंकिंग का कॉन्सेप्ट क्लियर है तो आप इसको ओरली सॉल्व कर पाओगे। करना क्या था आपको, 21 में से 5 घटाया गया 16। अब हमें पता है हमने 13 तक के ही सीक्वेंस को एज इट इज रखा है, बाकी 13 के बाद 14, 15, 16 जो होंगे वो आपके रिवर्स ऑर्डर में आएंगे, यानी कि जेड, वाई और एक्स। दैट्स इट, क्लियर. चलिए बात करते हैं हम यहाँ पे अगले प्रश्न की। यदि अंग्रेजी वर्णमाला को विपरीत क्रम में लिखा जाए, यानी कि अभी क्या कर रहा है ये पूरे के पूरे वर्णमाला को ही विपरीत क्रम में लिख रहा है, यानी कि जेड टू ए बात करें तो ट्वेंटी सिक्स टू वन, ये होगा इसकी प्लेस वैल्यू। तो दाएं से बारहवें अक्षर के दाएं पांचवा अक्षर कौन सा होगा, तो अगेन यहाँ पे दाएं से दाएं की बात कर रहा है, यानी कि राइट से राइट की बात कर रहा है। तो दाएं से जब दाएं की बात करेगा तो वैल्यू माइनस होगी और आंसर आपका राइट एंड से आएगा, यानी कि जब बारह से पांच घटाओगे तो आ जाएगा आपका सात। तो राइट हैंड से आपका सात आएगा, लेकिन ध्यान दीजिए कि राइट में आपका है कौन, ए, तो यानी कि ए के बाद बी सी डी, यानी कि इधर से आओगे ए से आओगे तो सातवां एलिमेंट जो मिलेगा, तो सेवन पोजीशन होती है किसकी, सेवन प्लेस वैल्यू होती है आपकी जी की, तो G will be the correct answer for this particular question. तो आज की सीरीज का यानी कि भाग एक का ये आपका अंतिम क्वेश्चन था। इसके बाद हम लोग पार्ट टू को डिस्कस करेंगे, जहां पर आपके बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक्स को मैं लेकर आने वाला हूं, तो बने रहिए हमारे साथ। और हाँ, आप इस पांच के पांच जो आपको यहाँ पे सीरीज मिल रही है रीजनिंग की, मैथ्स की या फिर अदर आपके जो भी सब्जेक्ट की यहाँ पे एफटीआर में आपको सीरीज मिल रही है, इसको प्रॉपर तरीके से देखें, कहीं ना कहीं आप अपने आप को एनालिसिस भी कर पाएंगे। जिन बच्चों का प्रैक्टिस अच्छा है, जिन बच्चों ने अच्छे खासे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर रखी है, तो उनके लिए कहीं ना कहीं ये बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाले हैं। साथ ही साथ जिन बच्चों को टाइम नहीं मिला, जिन बच्चों ने टाइम के अभाव में आकर के इन सब्जेक्ट्स पर बेहतर तरीके से तैयारी नहीं करी है, तो कहीं ना कहीं एग्जाम के टाइम पे यानी कि लास्ट मोमेंट पे अगर हम बात करें तो लास्ट मोमेंट पे ये कहीं ना कहीं एक आपको बहुत ही अच्छा तैयारी करने का मौका मिल रहा है, आपको कहीं ना कहीं बहुत ही अच्छा एक मौका मिल रहा है जिससे आप क्या कर सकें, एक आपका क्वालिफाइंग जो सेक्शन है उसमें आप अच्छे खासे मार्क्स गेन कर सकें और उसके बाद आप क्या कर सकें, एग्जाम में कहीं ना कहीं अपना एक सीट या अपने स्थान सुनिश्चित कर सकें, निर्धारित कर सकें। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट सीरीज में। Thank you.
CGPSC की संपूर्ण तैयारी के लिए Competition Community के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डेली अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।